नमस्कार किसान भाइयों, murgi पालन में आप सभी का स्वागत है। आज हम 5000 Layer Poultry इसके बिजनेस प्लान के बारे में बातचीत करेंगे। इस बिजनेस प्लान में हम देखेंगे कि 5000 Layer Poultry अगर हम डेवलप करना चाहते हैं तो इसके लिए किस तरह का Shed कंस्ट्रक्ट होना चाहिए, उसके बाद उसके लिए कौन से केजेस लगते हैं और बर्ड्स परचेस करने, इसके बारे में विस्तार से हम देखेंगे कि कितना खर्च आता है। और ये विषय हमने इसलिए लिया है कि बहुत सारे हमारे जो किसान हैं उन्होंने हमें रिक्वेस्ट की थी कि सर Layer Farming आजकल बहुत अच्छा चल रहा है और हमने देखा है कि पिछले दो सालों में कोरोना की वजह से बहुत सारे अंडे का सेल जो है यह प्रॉपरली चल रहा है और रेट भी अच्छा मिल रहा है। तो किसानों का कहना यह था कि सर हम अगर 5000 Layer Poultry स्टार्ट करते हैं तो इसके लिए कितना investment लगेगा और किस तरह से Shed डेवलप करना चाहिए और क्या-क्या बातें इसके लिए लगती है। तो इसलिए आज हम विस्तार से इस विषय पर बातचीत करेंगे। 5000 Layer Poultry का फार्म हमें डेवलप करना है तो सबसे पहले बात आती है इसमें Shed की। तो हम देख लेते हैं कि Shed कैसे डेवलप करना है और इसके लिए क्या खर्च आता है। Poultry Shed तो आपने देखे होंगे, लेकिन हमें अगर Layer Farming करनी है तो इसका Shed भी अलग आएगा। सबसे पहले तो हमें अपनी खुद की जगह लगेगी और 5000 Layer Poultry के लिए हमें कम से कम 5000 Sq. Ft जगह लगेगी। इसमें जो है तकरीबन 3500 Sq. Ft यह जगह जो है तो layer farm के लिए लगेगी, जहाँ पे हमारे केजेस इंस्टॉल होंगे। तो यह फार्म बनाने के लिए हम सबसे पहले देखते हैं कि लंबाई कितनी होनी चाहिए, चौड़ाई कितनी होनी चाहिए और दिशा कौन सी होनी चाहिए और इसका पर Sq. Ft से क्या खर्च आता है। तो इसमें सबसे पहली बात आती है कि यह फार्म हमें कंस्ट्रक्ट करना है तो हमारी फार्म की दिशा जो है ईस्ट वेस्ट होनी चाहिए, यानी पूर्व से पश्चिम जो है यह लंबाई होनी चाहिए। और उसके बाद आती है बात लंबाई की और चौड़ाई की। तो 5000 Layer Poultry के लिए हमें तकरीबन लंबाई जो है 100 फीट की होनी ज़रूरी है। उसी तरह चौड़ाई जो है तकरीबन 35 से 36 फीट की चौड़ाई होनी ज़रूरी है। एक बार हम जगह का सिलेक्शन कर लेते हैं तो उसके बाद बात आती है Shed Construction की। तो हमने देखा है कि डीप Litter सिस्टम में हम जो Shed बनाते हैं उससे यह Shed जो है थोड़ा अलग होगा। Layer Shed में हमें यह देखने मिलता है कि इसकी हाइट जो है बाकी Shed से थोड़ी ज़्यादा होती है। इसमें सबसे पहले हम देखेंगे कि साइड की हाइट जो है यह तकरीबन चौदह फीट तक होनी ज़रूरी है, ग्यारह फीट से चौदह फीट तक। और यह वेरिएशन इसलिए है कि जिस कंपनी के केजेस आप इंस्टॉल करना चाहते हैं वह आपको बता पाएंगे कि उस केज के हिसाब से, केज की हाइट के हिसाब से आपको साइड की हाइट रखनी ज़रूरी है। उसी तरह सेंटर की हाइट अगर हम देखते हैं तो यह भी पंद्रह फीट से लेकर अठारह फीट तक होनी ज़रूरी है। और यह हाइट जो है कम ज़्यादा हो सकती है क्योंकि अंदर जो हम केजेस रखने के लिए प्लेटफॉर्म बनाते हैं उसकी हाइट के लिए और हमारा जो Litter कलेक्शन है इसका सिस्टम भी हम कैसे रखने वाले हैं इसके हिसाब से Shed की हाइट कम या ज़्यादा हम कर सकते हैं। तो तकरीबन पाँच हज़ार layer Poultry के लिए हमें shed, जो shed का साइज़ है यह सौ फुट लंबा मैंने बोला और थर्टी फाइव फीट तकरीबन चौड़ा मैंने बोला है। तो इसका square feet में हम देखेंगे तो तकरीबन यह साढ़े तीन हज़ार square feet होता है। और आज का इसका कॉस्ट देखा जाए कंस्ट्रक्शन तो यह ढाई सौ रुपये पर square feet के हिसाब से होता है। और अगर हम यह साढ़े तीन हज़ार square feet का shed बनाना चाहते हैं layer Poultry के लिए तो इसका टोटल खर्च आएगा तकरीबन आठ लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड का खर्च हमें, यानी ये आप नौ लाख तक पकड़ के चल सकते हैं। तो यह आज की रनिंग कॉस्ट है। ओनली shed Construction का हमें पाँच हज़ार layer Poultry के लिए नौ लाख तक का खर्च आएगा। उसके बाद आप वीडियो में देख रहे होंगे कि layer Poultry रखने के लिए layer cages या इसे हम battery cages भी बोलेंगे, तो यह आप देख रहे हो। और इसकी कम से कम तीन लाइन हमें हमारे shed में जो है लंबाई में डालनी ज़रूरी रहती है। ये दो भी कर सकते हैं हम, लेकिन मैक्सिमम shed में हम देखते हैं कि तीन लाइन जो है यह cages की होती है। और यह टू टायर या थ्री टायर, यह इस टाइप में आप बिठा सकते हैं। टू टायर थ्री टायर, इसका मतलब है आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे पहला battery cage है, उसके बाद दूसरा battery cage है दूसरी हाइट पे, और तीसरा हाईएस्ट टॉप पे जो है तीसरा battery cage है। तो यह थ्री टायर सिस्टम इसे हम बोलेंगे। और ये केज दो ही होते हैं तो इसको टू टीयर सिस्टम हम बोलेंगे। तो shed में जब cages इंस्टॉल करने की बात आती है तो इसका भी खर्च जो है पर बर्ड के हिसाब से आता है। तो आज का टाइम का अगर हम पर बर्ड के हिसाब से खर्च देखते हैं, हमें अगर पाँच हज़ार Poultry बर्ड्स जो है layer बर्ड हमें डालने हैं तो पाँच हज़ार के हिसाब से हम देखेंगे कि एक बर्ड के लिए हमें layer केज में जो है खर्च आता है एक सौ दस रुपये में layer केज का खर्च आता है। और हम अगर पाँच हज़ार layer Poultry डालने वाले हैं तो इसके हिसाब से हमारा टोटल cages का जो खर्च है वह हो जाएगा पाँच लाख पचास हज़ार। इसके मोटे पैमाने पे हम देखेंगे तो इसको भी तकरीबन छः लाख का खर्च हमें ओनली केज इंस्टॉल करने के लिए आएगा। यानी केज का खर्च जो है आप पकड़ के चल सकते हैं, हमें पाँच हज़ार layer Poultry के लिए छः लाख रुपए का खर्च आएगा। इसके बाद बात आती है, एक बार हमारा shed बन जाता है, उसमें हम cages इंस्टॉल करते हैं, तो इसके बाद हम बर्ड परचेस करना ज़रूरी है। उसके पहले हम देखते हैं कि केज हम जब इंस्टॉल करते हैं तो इसमें तीन बातें होती है। एक तो layer बर्ड रखने के लिए केज आएगा, उसके बाद उसे जो फीड लगता है तो यह Feeding सिस्टम भी इस केज के साथ ही आता है। उसी तरह हमें पता है कि इन layer बर्ड को पानी लगेगा तो इसमें ड्रिंकर सिस्टम है, यह भी केज में आता है। तो यह पूरा टोटल खर्च जो रहता है केज सिस्टम का, इसमें केज, Feeding एंड ड्रिंकिंग, ये तीनों खर्च इस केज सिस्टम में आते हैं, जो कि मैंने बताया पर बर्ड एक सौ दस रुपये यह आता है। और इसके बाद हमें जो होता है तो बर्ड परचेस करने होते हैं, तो बर्ड भी हम ऐसे परचेस करते हैं layer बर्ड, जो कि हम परचेस करने के बाद तकरीबन जल्द से जल्द अंडे के ऊपर आए। और ऐसे तकरीबन 14 वीक के जो बर्ड है इसकी प्राइस हम देखेंगे तो इसकी प्राइस भी पर बर्ड की प्राइस आज ट्रांसपोर्ट के साथ हम देखते हैं तो यह तकरीबन वन थर्टी रुपीज़ आपको जाएगी। और इस हिसाब से अगर हम टोटल कॉस्टिंग देखेंगे, हमें पाँच हज़ार layer बर्ड परचेस करने हैं, रेडी बर्ड परचेस करने हैं, तो इसके हिसाब से इसका खर्च जो आता है वह खर्च छः लाख पचास हज़ार, यानी यह भी कॉस्टिंग अगर मोटे राउंड फिगर हम लेते हैं तो सात लाख का खर्च तकरीबन हमें बर्ड परचेस करने में जाएगा। तो अगर हमें एक layer farm डेवलप करना है तो मैंने जो आपको तीन महत्वपूर्ण बातें बताई, सबसे पहली तो कंस्ट्रक्शन ऑफ shed, उसके बाद जो है हमें उसके अंदर जो केज सिस्टम इंस्टॉल करना है, और उसके बाद तीसरी बात आती है हमें बर्ड परचेस करने हैं। तो यह तीनों बातें बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद ही हम हमारा जो है layer जो है वह egg लेइंग पे आएगा और हमारा egg प्रोडक्शन जो है शुरू होगा। और egg प्रोडक्शन शुरू होने के बाद एक्चुअल में जब हम egg सेल करेंगे उसके बाद हमारा Profit जो है layer फार्मिंग में शुरू होता है। तो सबसे पहले हमें यह ध्यान रखना है कि किसी को अगर पाँच हज़ार layer layer Poultry का फार्म डेवलप करना है तो यह टोटल investment हमने जो तीन बोली है, जिसमें shed, cages और बर्ड परचेस करना, यह तो हमें करनी ही करनी है। और इसके बाद और investment आती है, वह इम्पोर्टेंट है कि हमें गोडाउन और फीड मिल इसके लिए भी जगह लगेगी, और यह तकरीबन एक हज़ार square feet का गोडाउन लगेगा जिसमें हम रॉ Material स्टॉक करके रख सकते हैं। उसी तरह वहाँ पे हम फीड मिल लगा सकते हैं, क्योंकि हमारे पास पाँच हज़ार layer बर्ड है तो हमारा खुद का फीड भी होना ज़रूरी है, तभी हमारा Feeding का खर्चा कम हो सकता है और हम egg सेल से ज़्यादा से ज़्यादा Profit मार्जिन कमा सकते हैं। तो एक हज़ार का गोडाउन डेवलप करने के लिए तकरीबन आपको तीन सौ रुपये square feet से यह गोडाउन का खर्च आएगा और यह खर्च जो है तकरीबन तीन लाख जो है गोडाउन कंस्ट्रक्शन के लिए आपको लग जाएगा। उसी तरह फीड मिल देखेंगे आप तो फीड मिल भी आपको easily one ton capacity, two ton capacity per day के हिसाब से फीड मिल मिलता है। तो ऐसी फीड मिल भी मार्केट में हम तीन लाख से लेकर दस लाख तक वेरिएशन फीड कैपेसिटी के ऊपर आपको ये मशीन परचेस करने मिलेंगी। तो इन, इसकी इंक्वायरी करके एक आप अच्छा फीड मिल जो है ले सकते हैं। उसके बाद तीसरा पार्ट जो लगेगा हमें तो आ, हमारा जब egg प्रोडक्शन शुरू होगा तो egg स्टॉक करने के लिए भी स्टोरेज रूम लगेगा और यह स्टोरेज रूम जो है वह एयर कंडीशनड होना ज़रूरी है ताकि हम egg जो है हमारे कम रेट होगा तो होल्ड करके रख सकते हैं। उसी तरह हमारा एक छोटा ऑफिस भी वहाँ पे होना ज़रूरी है। इन दोनों के लिए भी तकरीबन हमें एक हज़ार square feet का जगह लगेगा और इसका भी खर्च जो है तकरीबन तीन से चार लाख तक हमें यह डेवलप करने में आ सकता है। तो इस तरह का इनिशियल बिजनेस प्लान पाँच हज़ार layer Poultry के लिए आपको तैयार करना पड़ेगा। यह तैयार करते समय आप दो लोगों की मदद ले सकते हैं। पहली मदद तो है जो है वह वेटरनरी डॉक्टर जो है उनसे आप पूरी टेक्निकल बातें पूछ सकते हैं, जैसे कि shed की दिशा है, shed कहाँ पे कंस्ट्रक्ट करना है, और यह सब बातें आप डॉक्टर के साथ शेयर कर सकते हैं। उसी तरह आपको लोकल आपके यहाँ पे जो इंजीनियर होगा, मैकेनिकल इंजीनियर, उनको आपको बात करनी होगी ताकि कम से कम खर्चे में आपका यह shed जो है कंस्ट्रक्ट हो सके और एक बिजनेस प्लान आप बना सके। बहुत बार बहुत सारी बैंक ऐसी है, बहुत सारी गवर्नमेंट की स्कीम है जहाँ से आपको अच्छा लोन भी मिल सकता है, तो इसके लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं ताकि फाइनेंशियल लोड आपके ऊपर न आए। तो मुझे लगता है कि 5000 Layer Poultry का फार्म डेवलप करने के लिए हमने जो सभी बातें डिस्कस की, आपको यह सभी समझ में आई होगी। इसमें से कुछ बातें आपको समझी नहीं होंगी तो आप हमें हम कमेंट में मैसेज कर सकते हैं ताकि हम आपको और डिटेल इसके बारे में बता सके। तो आज हम यहाँ पर रुकते हैं। आप सभी का धन्यवाद।